नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yfm security में। दोस्तों आज का दिन है संडे का और आज के दिन मैं आपके क्वेश्चन को पिक करता हूं, उसके आंसर देने की कोशिश करता हूं। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहला सवाल है अमित पटेल जी का। इनका कहना है कि डिलीट किया हुआ वीडियो कैसे वापस निकालें, इसके बारे में बताएं। एक महीने पहले ही ये डिलीट हुआ इनका कुछ वीडियो, तो इसे ये वापस लाना चाह रहे हैं। देखिए सीसीटीवी इंडस्ट्रीज़ में तो डिलीट नाम का कोई चीज़ नहीं है, यहाँ पर तो फॉर्मेट होता है। अगर आपने हार्ड डिस्क को फॉर्मेट किया है तो फिर आपके लिए थोड़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि जब फॉर्मेट होता है तो दो तीन बार ओवरराइट हो गया होगा आपका हार्ड ड्राइव। तो अगर ओवरराइट हो गया है तो आपके लिए समस्या खड़ी हो जाएंगी, रिकवरी करना बहुत ही मुश्किल है। अगर ओवरराइट नहीं हुआ है और आपका फॉर्मेट किया गया है तो फिर बहुत तरह के डेटा रिकवरी सॉफ्टवेयर हैं जिससे कुछ संभावनाएं बनती हैं कि रिकवर हो जाए, बट हंड्रेड परसेंट तो रिकवर नहीं हो सकती है। तो अगर आपने ओवरराइट कर लिया तीन चार बार तो फिर काफ़ी मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। गयासुद्दीन जी का कहना है कि I want to work with C P plus, can you help me sir. देखिए CP Plus के साथ आप काम करना चाहते हैं चाहे Hikvision के साथ आप काम करना चाहते हैं, सिंपल फंडा है। जो डिस्ट्रीब्यूटर आपके एरिया में आप उनसे संपर्क कीजिए, उनसे अपना प्राइस लीजिए, मार्केट में विजिट कीजिए, क्लाइंट आपके पास आते हैं तो आप उनसे प्रोडक्ट लेकर आप इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको टेक्निकल इन्फॉर्मेशन की थोड़ी ज़रूरत पड़ेगी और टेक्निकल बंदे को अगर आप रखते हैं तो वो सारा काम आपका कर लेगा। बस इस तरह से ही आप शुरू कर सकते हैं। बाकी डीप में आपको जानना है तो फिर आपको मुझसे बात करनी होगी या फिर मेरे वीडियोज़ को आप देखिए, इसमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा इससे रिलेटेड। इमरान चौधरी जी का कहना है कि सर टेक्निकल पार्टनर पर वीडियो बनाए। मैं जरूर टेक्निकल पार्टनर पर वीडियो मैं बनाऊंगा, जो कि मैंने आप सभी को कहा ही था कि अगर आपको चाहिए तो मैं बनाऊंगा। और मैं एक और चीज़ आपको मैं बताना चाहता हूं कि मैं कुछ अगले हफ्ते से मैं कुछ वीडियोस में बनाऊंगा जिसमें कि बेहतर कैरियर है, जो CCTV security इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं, उसका बिजनेस करते हैं, आने वाले समय में किस तरह का बिजनेस आप शुरू कर सकते हैं, सिक्योरिटी सिस्टम से रिलेटेड ही है। आपको लाइन भी चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होगा, बहुत ही ज़्यादा आपको मुनाफा होगा। तो मैं उससे रिलेटेड वीडियो में अगले हफ्ते कुछ वीडियो में ज़रूर बनाऊँगा। सुजैद कुरैशी जी का कहना है कि अपना नंबर सेंड कीजिए। दोस्तों अगर मेरा नंबर आपको चाहिए तो बहुत मुश्किल है, चूँकि मैं पब्लिकली अपना नंबर अगर मैं दे दूं तो आपको पता है कि कितने कॉल आएंगे। जो मेरे प्राइम मेंबर होते हैं, जो मेरे मेंबरशिप पेज को ज्वाइन किए हुए होते हैं, मैं उनको अपना नंबर देता हूं, उनसे मैं बात करता हूं, तो वहीं पर कुछ सॉल्यूशन आपका हो सकता है। अगर आपको मुझसे बात करनी है तो मेरे मेंबरशिप को आपको ज्वाइन करनी होगी। अंकित यादव जी का कहना है कि टू एम पी का Hikvision का कैमरा है और उनकी बाइक चोरी हो गई, जिसमें कि बाइक दिख रहा है मगर नंबर प्लेट जो है क्लियर नहीं दिखाई पड़ रहा है, पुलिस एक्शन नहीं ले रही है। तो दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था इससे रिलेटेड, एक मोशन डीएसपी नाम का एक सॉफ्टवेयर है जिससे कि आप जो है सीसीटीवी में जो फुटेज रिकॉर्ड हुए हैं जो सही क्वालिटी में नहीं आए उसे आप क्लियर कर सकते हैं। बट मैंने आपको बताया था कि आपको वो काम खुद से करना होगा और आपको उसके लाइसेंस को परचेज करना होगा, फिर आप अच्छी तरह से ये काम कर पाएंगे। तो इनका कहना था कि इनके पास जो है पीसी नहीं है, यानी कि कंप्यूटर नहीं है, लैपटॉप नहीं है, तो मेरे लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि मैं इस तरह से मैं वर्क करूं। उनका कहना है कि आप मुझे फ़ोटो जो है क्लियर करके दे दीजिए, तो मैं इन फ्यूचर कुछ सोचूंगा कि इस तरह की चीज़ें मैं करूं ताकि आपको इस तरह की परेशानी आए तो मैं खुद से सॉल्व कर सकूं। तो मैं सोचूंगा इन फ्यूचर, बट अभी मेरे पास ऐसा कोई सॉल्यूशन नहीं है, आपको खुद से करना होगा। राजदीप राज जी का कहना है कि DVR में अर्थिंग पोर्ट है बट एस में नहीं है। देखिए, अगर आप CP Plus के पावर सप्लाई को यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर अर्थिंग पोर्ट होता है, लेकिन अगर आपको कोई भी आप दिल्ली मेड या आप किसी अदर ब्रांड का यूज़ कर रहे हैं, अगर ब्रांडेड है तो फिर अर्थिंग पोर्ट तो रहेगा ही, अगर नहीं है तो अर्थिंग पोर्ट की इश्यूज आती है तो आपको उसमें समस्या देखने को मिलेगी। अगर नहीं पोर्ट है तो फिर मैंने कई बार कोशिश किया कि अगर पोर्ट नहीं होता है, जो नेगेटिव जो पॉइंट होता है उसमें मैं उसे दे देता हूँ तो मेरा काम चल जाता है। बट पावर सप्लाई एक ऐसी चीज़ है कि यहाँ पर अर्थिंग पोर्ट आना बहुत ही ज़रूरी है, तो अगर ब्रांडेड नहीं है आपका तो फिर ये दिक्कत तो आपको आएगी। राहुल जायसवाल जी का कहना है कि ईमेल टेस्ट के समय डीएनएस फेल्ड आ रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ईमेल टेस्ट के समय अगर आपका डीएनएस फेल्ड आ रहा है तो आपका जो डीएनएस सर्वर है, प्रेफर्ड डीएनएस सर्वर 8.8.4.4 या फिर अल्टरनेट डीएनएस सर्वर आपने 4.4.4 आपने डाला है, तो वहाँ पर आप मैक्सिमम जो है मुझे पता होगा कि आपने डीएचसीपी को इनेबल करके आपने सारा काम किया होगा। इनेबल करने पर ऑटो में जो है आपका आईपी वगैरह ले लिया गया होगा राउटर से, तो अगर आपने इनेबल किया तो वहाँ पर आपका वो काम नहीं करेगा। तो अगर आप उसे हटा कर भी देख लीजिए, ऑटो डीएनएस करके देख लीजिए आपका टेस्ट सक्सेस होता है या नहीं होता। अगर नहीं होता है तो फिर प्रेफर्ड डीएनएस सर्वर में आपका 8.8.8.8 डाल के आप देखिए तो आपका काम हो जाएगा। बस यही सारी चीज़ें हैं। इसके साथ साथ आप अपने जीमेल में जो है जो एक्सेस अलाउ थर्ड पार्टी ऐप को जो है उसे आप यस कर दीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। और जो टू स्टेप वेरिफिकेशन वो सारे ऑफ कर दीजिए। और भी कुछ सिक्योरिटी आपने डाल रखी है तो उसे आपको ऑफ करना होगा, काम हो जाएगा। और कोई इशू तो इसमें नहीं आते हैं। तो ये थे कुछ सवाल जिसका मैंने आज आंसर दिया है। और अगर आपको कुछ जानना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा उससे डिटेल वीडियो उससे रिलेटेड मैं आप सभी के लिए बनाकर लाऊं। धन्यवाद।